Hello friends, programming and technology study channel में आपका स्वागत है। और आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कैसे हम लोग python के सॉफ्टवेयर को अपने मोबाइल में इंस्टॉल कर सकते हैं, python के प्रोग्राम्स को अपने मोबाइल में रन करवा सकते हैं और साथ ही साथ python की जो पैकेजेस हो गए, matplotlib हो गए, न numpy एरेज हो गए, numpy और pandas को हम लोग अपने मोबाइल में इंस्टॉल कर सकते हैं इन सब पैकेजेस को, ताकि हम लोग कभी भी python के प्रोग्राम्स को रन करवा सकें। उसके लिए हमें क्या करना होगा, अपने प्ले स्टोर में जाना होगा और पाइड्रॉइड जो ऐप है इसे हमें इंस्टॉल करना होगा। पाइड्रॉइड थ्री जो आईडी जो है, इससे हम लोग क्या कर सकते हैं, python की सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल कर सकते हैं, लेकिन इसके पैकेजेस को इंस्टॉल करने के लिए हमें एक और ऐप की ज़रूरत पड़ेगी, तो वो भी मैं आप लोगों को बताऊंगा। सबसे पहले ये पाइड्रॉइड थ्री को हम लोग इंस्टॉल कर लेते हैं। तो देख सकते हैं आप लोग इस तरीके से python का जो सॉफ्टवेयर है वो इंस्टॉल हो चुका है। अब हम लोग क्या करेंगे, इसके बाकी जो पैकेजेस है उसे इंस्टॉल करेंगे। pandas हो गया या फिर matplotlib या फिर numpy। तो इन सबको इंस्टॉल करने के लिए मैं आप लोगों को उस ऐप का भी नाम बताऊंगा। सबसे पहले इसको मैं इंस्टॉल करके दिखा दे रहा हूँ, इसके सभी सारे फाइल्स को लोड कर ले रहा हूँ। देखिए सब कुछ लोड हो चुका है। अब हमें कुछ नहीं करना है। अब हमें वापस से जाना है प्ले स्टोर में। अब यहाँ पर क्या लिखना है, पाइड्रॉइड रिपोजिटरी प्लगइन। देख सकते हैं पाइड्रॉइड रिपोजिटरी प्लगइन, इस ऐप को फिर इंस्टॉल कर लेना है। ये पहले से मेरे में है, इस वजह से सिर्फ अपडेट का ऑप्शन दे रहा है, तो मैं इसे अपडेट कर देता हूँ। इसके बाद मैं आप लोगों को दिखाऊंगा कैसे पैकेजेस को इंस्टॉल करना है। तो यहाँ तक तो आपने देख लिया कि कैसे पा-, python के सॉफ्टवेयर को मैंने इंस्टॉल किया और अब कैसे इसके बाकी जो पैकेजेस है इनसे इंस्टॉल करूँगा। लेकिन जो है ये ऐप जो है इंस्टॉल हो चुका है। अब हमें क्या करना है, python में जाना है और यहाँ पर जाके हमें पिप, पिप में जाना है। पिप का ही यूज़ होता है कोई भी पैकेजेस को इंस्टॉल करने के लिए। पिप में जाने के बाद शॉर्टकट के लिए मैं आपको बता रहा हूँ, क्विक इंस्टॉल पे जाना है और जिस भी पैकेज को आपको इंस्टॉल करना है, हमें किस किस पैकेज की जरूरत पड़ता है, तो वैसे तो बहुत सारे पैकेज है, बट इलेवन ट्वेल्व में हमें matplotlib का जरूरत पड़ता है। तो फिर यहाँ पर मैं matplotlib जो है इस पैकेज को इंस्टॉल कर ले रहा हूँ। तो देख सकते हैं matplotlib जो है ये पैकेज भी इंस्टॉल यहाँ पर ले रहा है ऑटोमेटिक। जैसे मैंने यहाँ पर क्विक इंस्टॉल पे गया मैं, तो इसे इंस्टॉल करने का ऑप्शन दे दिया है। तो matplotlib जो है ये पैकेज हमारा इंस्टॉल हो चुका है। और अब क्या करना है, फिर से जाना है। अब हमें क्या जरूरत पड़ेगा, pandas को भी इंस्टॉल करना है। तो pandas पे मैं जा रहा हूँ और pandas को भी मैं इंस्टॉल कर ले रहा हूँ। और इसके बाद एक मैं numpy पैकेज को भी इंस्टॉल कर ले रहा हूँ, इसका यूज़ पड़ता है एरेज को बनाने के लिए।
तो ये भी हो गया है। अब मैं यहाँ पर जाके numpy को देख ले रहा हूँ। जी यहाँ पर numpy भी है। तो यहाँ पर numpy भी इंस्टॉल हो चुका है। और अगर आपको देखना है कैसे प्रोग्राम को रन करवाना है तो यहाँ पर मैं एक प्रोग्राम को आप लोग को रन करवा के दिखला देता हूँ। तो यहाँ पर मैं एक प्रोग्राम को रन करवा दे रहा हूँ। इसके थ्रू आप ग्राफ बना सकते हैं। तो मैं यहाँ पर एक ग्राफ बना के दिखा दे रहा हूँ कि कैसे हम ग्राफ बना सकते हैं। ये matplotlib function, matplotlib package का मैं यूज़ कर रहा हूँ यहाँ पे। तो यहाँ पर इसके साथ ही बन चुका है ये। अब मैं इसे रन करवाता हूँ। तो देख सकते हैं ये रन कर चुका है और आपके सामने ये जो ग्राफ आ चुका है। इस तरह से मैं matplotlib पैकेज का यूज़ किया। इस तरह से सारे पैकेज होते हैं, सबके बारे में मैं डिटेल्स बताऊंगा। बस मेरा ये वीडियो का मकसद था ताकि आप लोग को पैकेज इंस्टॉल करना और प्रोग्राम को रन करवाना सिखा सकूं। तो थैंक यू गाइस।
अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और हमारे वीडियोस को लाइक और शेयर करना ना भूलें और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर ले ताकि आपको आने वाले वीडियोस की अपडेट मिलती रहे।